आपने एक बड़ी आपत्ती जनक बात की शुरुआत में आपने कहा कि वो जो मुसल्मान यहां हैं उनको डर करने की जुरुवत नहीं किस मुसल्मान के आप से डर है? इंदुस्तान को कोई मिसललवान आप से डरता नहीं है मैं उधारन देता हूँ एक शख्स यहां 1922 में आया उसके दो-तीन बच्चे हैं उसकी मृत्यू हो गई आज वो है नहीं उसके बच्चे कहते हैं मुझे सिटिजन्शिप दो आप कैसे दोगे? जिसकी मृत्यू हो गई वो तो कहें नहीं सकता कि भई वो प्रसीक्यूट हुआ था उसने कभी पहले का आए भी नहीं तो बच्चों को सिटिजन्शिप कहां से मिलेगा? कि जाधार पे दो गया? वो मापदंड क्या है? किसी ने कोई केई गया है बोला है जेतों लाखों लोगे हैं जिनके आप बात करते हैं पांच लाख है, छे लाख है, दस लाख है, बारा लाख, उसके बारे में बात नहीं करूंँ है लेकिन किस ऐसे हिंदू ने कहा है कि मैं पर्सीक्यूट हुआ था आपको साथ बड़ी गलत फहमी है उन्होंने मालूम क्या कहा है अपने लेगसी पेपर्स में कि मैं तो यहां का रहने वाला हूं उन्होंने सब डेक्लेरेशन दिया कि मैं तो यहां का रहने वाला हूँ आप उसको इस विधायक देवारा जूप्ट बुला रहे हो जो शक्स कह रहा है कि मैं तो हिंदोस्तान का रहने वाला हूँ आप उसको कहना चाहते हो नहीं नहीं तुम हिंदोस्तान के रहने वाले नहीं हो तुम कहो तुम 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 भगला देश ते आए थे और क्यों पर्सीक्यूट हो रहे थे इस लिए तुम हम आपको सिटिसन्शिप देंगे ये किस किसम का कानून है आप क्या कर रही हो समविधान के साथ आप धजियां उड़ा रही हो समविधान थी आपका मकसद क्या है आपका मकसद तो हमें मालूम है 2014 से हमें मालूम है आपका मकसद क्या रहा है कभी गर बापसी, कभी लव जिहाद, कभी ट्रिपल तलाक कभी C.A.B, कभी N.R.C, फिर दुबारा N.R.C, मचलब के फिर 370 आपका लक्ष में मालूम है, आपका लक्ष मालूम है, आपका नजरिया भी मालूम है, आप नाम से, किसी के नाम से पता करना चाहते हो, इस देश में वो रहेगा या नहीं रहेगा, आपने एक बड़ी आपती जनक बात की शुरुआत में आपने कहा, वो जो मुसल्मान यहां ना मैं डरता हूँ जा इस देश के नागरिक डगते हैं ना कोई मुसल्मान डरता है डरते हैं तो हम सम्विधान से डरते हैं जिसकी आप दजियां उराड़े